जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान ने एक बार फिर से सीज फायर का उल्लंघन किया है। करीब ढाई साल बाद पाकिस्तान ने सीमा पार से फायरिंग की गई है। जम्मू के अरनिया सेक्टर में पाकिस्तान की तरफ से ताबड़तोड़ फायरिंग की जा रही है। इस दौरान बीएसएफ के ऊपर मोर्टार अटैक भी हुआ है। हालाँकि वह दीवार में जाकर घुस गया। सेना भी इस हमले का मुंहतोड़ जवाब दे रही है। इस हमले में एक जवान घायल हुआ है। बताया जा रहा है कि इंटरनेशनल बॉर्डर पर रात आठ बजे पाकिस्तानी रेंजर्स ने अचानक गोलीबारी शुरू कर दी। इसमें बीएसएफ का एक जवान और एक महिला घायल हो गई। पाकिस्तान ने भारत की पाँच चौकियों पर फायरिंग की। पाकिस्तान रेंजर्स ने रिहायशी इलाकों में मोर्टार के गोले भी दागे। इससे घरों की दीवारें ढह गई। गोलाबारी के बीच स्थानीय लोगों को रात भर बंकर में रखा गया। घायलों को जम्मू के गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज अस्पताल में भर्ती कराया गया। बता दें कि पिछले 10 दिनों में पाकिस्तान की तरफ से सीज फायर उल्लंघन की यह दूसरी घटना है।